दादा बोहिया मिशी को सभी को डोबो जोहार। आपको KOL TRIBAL MIRROR चैनल में सभी का स्वागत है, वेलकम है। जैसे कि आप जानते हैं कि आपके बीच मैं कुछ न कुछ आदिवासी से संबंधित महत्वपूर्ण वीडियो आपके बीच में लाता रहता हूं, कुछ आदिवासी से संबंधित विशेष जानकारियां आपके बीच में शेयर करता रहता हूं। तो इसी प्रकार आज मैं कुछ आप लोगों के लिए विशेष जानकारी लेकर के आया हूं। क्या है यह जानकारी, तो आपको बता देना चाहता हूं कि TRI Ranchi, tribal research institute Ranchi द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी की गई है। यह नोटिफिकेशन 26 जुलाई 2023 को जारी की गई थी। इस नोटिफिकेशन में जो टीआरआई ने जान, अ, शेयर किया है, जो नोटिफिकेशन जारी किया है, ये हम झारखंड के आदिवासी युवक युवतियों के लिए बहुत ही लाभदायक है और विशेषकर उन विद्यार्थियों के लिए लाभदायक है जो UPSC, NET-JRF की तैयारी कर रहे हैं या अन्य नौकरियों के लिए भी तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। अ, इस चैनल को आप लाइक और सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ आप बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि कोई भी वीडियो हम जब अपलोड करें, कोई भी आदिवासी संबंधित आपको जानकारी हम आप तक पहुंचाना चाहेंगे तो आप अगर बेल आइकन को प्रेस कर देंगे तो क्या होगा कि आपके पास सबसे पहले वीडियो पहुंच जाएगी। तो साथियों, आइए देखते हैं टीआरआई द्वारा दी गई सूचना। डॉक्टर रामदयाल मुण्डा जनजातीय कल्याण शोध संस्थान मोराबादी रांची द्वारा झारखंड के अनुसूचित जनजाति यानी ST समुदाय के युवक युवतियों के लिए संघ लोक सेवा आयोग यानी UPSC, NET-JRF यानी NET-JRF एवं अन्य समकक्ष नियोजन यानी नौकरी संबंधित प्रतियोगिता परीक्षाओं हेतु संथाली भाषा की निःशुल्क गैर आवासीय कोचिंग प्रारंभ करने का प्रस्ताव है। यानी जो विद्यार्थी UPSC, NET-JRF की तैयारी कर रहे हैं या अन्य नौकरियों के लिए भी तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए टीआरआई ने संथाली भाषा की निःशुल्क गैर आवासीय कोचिंग प्रारंभ करने का प्रस्ताव लाई है। तो आइए आगे जानते हैं और क्या सूचना है। इसके लिए इच्छुक प्रतिभागियों ST का आवेदन आमंत्रित किया जाता है, यानी झारखंड के ST सूची में सूचीबद्ध जनजाति ही आवेदन कर सकते हैं।
आवेदन के लिए शर्त निम्नवत है। पहला, आवेदक को झारखंड का निवासी होना चाहिए। दूसरा, आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि के दिन आवेदक की आयु 21 वर्ष से 40 वर्ष होना चाहिए। तीसरा, आवेदकों का चयन स्नातक में प्राप्त अंकों के आधार पर किया जाएगा। चौथा, UPSC एवं NET-JRF द्वारा विज्ञापित पदों पर आवेदन दिए गए अभ्यर्थियों को प्राथमिकता दी जाएगी। यानी जो विद्यार्थी UPSC NET-JRF की तैयारी कर रहे हैं और वे विद्यार्थी UPSC NET-JRF के लिए आवेदन कर चुके हैं, उन विद्यार्थियों को प्राथमिकता दी जाएगी। आवेदन प्राप्त करने की अंतिम तिथि 14 अगस्त 2023 संध्या 6 बजे तक है। आठवां, आवेदक अपना आवेदन संस्थान कार्यालय में अथवा ईमेल या पंजीकृत डाक के माध्यम से जमा कर सकते हैं। आप ईमेल के माध्यम से भी जमा कर सकते हैं, डाक के माध्यम से भी जमा कर सकते हैं और संस्थान के कार्यालय में भी जाकर के आप अपना आवेदन जमा कर सकते हैं। नीचे दिए गए एक स्क्रीन में संस्थान का ईमेल आईडी है T R I dot D I R E C T O R A T E at the rate Gmail dot com. इस पर आप अपना आवेदन मेल कर सकते हैं। आवेदन करने से पहले आप इन चीज़ों को ज़रूर ध्यान दें। 14 अगस्त 2023 संध्या 6 बजे के बाद के आवेदन मान्य नहीं होंगे। यानी 6 बजे के बाद अगर आप आवेदन करते हैं तो उस आवेदन को स्वीकारा नहीं जाएगा। आवेदन का प्रारूप संस्थान के website-trijharkhand.in से प्राप्त कर सकते हैं। यह संस्थान का अपना वेबसाइट है। इसमें आप आवेदन के सभी प्रारूप, आवेदन की रूपरेखा को आप जान सकते हैं। आवेदन करते समय आपको एक चीज़ और ध्यान देना है जो बहुत महत्वपूर्ण है। आवेदन के साथ आवश्यक कागजात की छायाप्रति आपको देनी है। तो आपके किन किन कागजातों की ज़रूरत पड़ेगी मैं आपको बताता हूँ। पहला, जाति प्रमाण पत्र, इसकी आपको छायाप्रति लगाना है। सरकार द्वारा निर्गत फोटो पहचान पत्र, आधार कार्ड या वोटर कार्ड की छायाप्रति आप लगा सकते हैं।
शैक्षणिक अंकपत्र स्नातक और उससे आगे पढ़े हुए हैं तो उसकी आपको छायाप्रति आपको लगाना है, उसकी अंकपत्र की छायाप्रति लगाना है आपको। UPSC NET-JRF द्वारा विज्ञापित पदों पर आवेदन का साक्ष्य यानी उसकी छायाप्रति, यानी अगर आपने UPSC NET-JRF के लिए आवेदन किया है और उस आवेदन की आपके पास उसकी छायाप्रति है तो वो आप उसे संलग्न कर सकते हैं। तो उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अच्छे रहें और इस संथाली भाषा का FREE COCHING का लाभ आप पूरी अच्छी तरह से लें। ये TRA द्वारा एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है हम लोगों के लिए। तो झारखंड के आदिवासी भाई बहनों से अनुरोध है कि आप इसका लाभ ज़रूर लें ताकि आपका भविष्य उज्जवल हो। धन्यवाद, जोहार।